आप सभी का स्वागत है इस वक्त में आपके साथ रजा सिंग वक्त हो चुका है आपके अपने खास प्रोग्राम आज के राशी फेलका आज जानेगे की राशी के ग्रहूं की चाल को देखते हुए किन राशीयों के जीवन में खुशियों का आगमन होगा आज ये भी आप जीवन में बड़े बदलाओ किन बातों का रखे खास ध्यान। चलिए जानते हैं कि आज कौन सी राशी है जिनका गुरुवार का दिन विशेश होने जा रहा है। किसी वरिष्ट प्रेजन के सहीयोग से अधूरा पड़ा काम पूरा हो सकता है। नौकरी पेशा बर्ग हमेशा फायदे में रहेगा। उपाय दस ने त्रहीनों को भूजन कराएं। मिथुन राशी आपको किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा, किसी काम में आप बेवज़य हाथ ना डालें। उपाय तेल में अपनी छाया देखकर तेल दान करें। करक राशी राजनीती में कारिरत लोगों को किसी बड़े नेता से मिलने का मौका मिलेगा, जिससे उनकी छवी और निखड सकती है, आप किसी को धन उधार ना दें। उपाय आज घर की छट पर लकड़ी, इधन, चोखट, आदि व्यर्थ में ना रखें। सिंग राशी अपनी जिम्यदारियों से पीछे नहीं हटना है, लोग आपके कामू में आपका पूरा साथ देंगे, आपके कुछ नए विरोधी उत्पन हो सकते हैं। उपाय मंदिर में नारियल, अखरोट, आदि, दान करें। कन्या राशी, आप अपने दोस्तों के साथ किसी पार्टी आदि को करने की योजना बनाएंगे, आपके अंदर एक्स्ट्रा एनरजी रहने के कारण आप प्रत्ते कामू को करने के लिए ततपर रहेंगे, आपके लंबे समय से रुके हुए काम भी आसानी से पूरे हो सकते ह उपाई, आज भगवान श्री विश्णुजी की आराध्धा करी आपको किसी से कोई बात बहुती सोच समझ कर करनी होगी, आप अपने सायोगियों से मन की बात कह सकते हैं आज भगवान श्री गड़ेश जी को बूंदी के लड़्डू का भूग लगाएं घनु राशी, आज का दिन तरक्की दिलाने वाला हो सकता है, आप अपने बिजनेस में कुछ और चीजों को शामिल कर सकते हैं आपके उपर काम का बोज अधिक रह सकता है, उपाई, आज माता लक्षमी की पूजा करें मकर राशी, आज का दिन खुश्णुमा रहने वाला है, आपको कारिश्यत्र में कोई बड़ी उपलब्धी हासिल हो सकती है, किसी चीज को लेकर आप कोई बड़ा एलान कर सकते हैं, उपाई, एक सफीत मुंगा चान्दी में बढ़वा कर धारन करें कुम राशी, आज का दिन अपने खर्चों पर नियंतर्ण करने के लिए रहेगा, विद्यार्थियों को पढ़ाई लिखाई में कुछ समस्याओं का सामना करना पढ़ सकता है, आपका ध्यान एकागर ना होने की कारण कुछ समस्याओं आ सकती है, उपाई, शी हनवान जी को तेल में मिले हुए सिंदूर कान लेप करें, मीन राशी, किसी नए वाहन की प्राप्ति हो सकती है, आप जिस भी काम में हाट डालेंगे, उसमें आपको सबलता मिल सकती है, आपको उपनी संतान के लिए भविश्य को लेकर कोई प्लैनिंग करनी होगी, उपाई, सुन्दर क कान का पाट करें, फिलाल आज के राशी फल्म में बस इतना ही, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहें, सी न्यूस भारत, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ